दोस्तों, MAHESHWARI RASOI में आज बनाएंगे हम दो बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। एक तो फ्रेंड्स अपनी चटनी बनाएंगे जो एकदम फटाफट वाली है, और दूसरा बनाएंगे हम ये बहुत ही मज़ेदार नाश्ता। डीप फ्राई करेंगे लेकिन ऑयल को बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। उसके लिए क्या ट्रिक लगाएंगे ये वीडियो के अंदर शेयर करेंगे। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही खस्ता बनकर तैयार हुआ है। इसके आगे आप जो नॉर्मली कचौड़ी, पकौड़ी या समोसे खाते हैं ना, आप बिल्कुल भूल जाएंगे। वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे, हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ प्यारे प्यारे से कमेंट ज़रूर करें और साथ ही वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जो बेल आइकन है ना उसे भी प्रेस कर दें।
हाय गाइस, मैं कल्पना माहेश्वरी अपने चैनल MAHESHWARI RASOI में आप सभी का स्वागत करती हूँ।
दोस्तों, किसी भी मज़ेदार नाश्ते में जाती है एक बहुत ही मज़ेदार सी स्टफिंग, तो बस ये बहुत ही फटाफट वाली स्टफिंग बनके तैयार होगी, मिनटों में तैयार हो जाएगी। बस गैस ऑन करिए, उसके ऊपर कढ़ाई रख दिया और कढ़ाई में डाल दिया जो भी कुकिंग ऑयल आप खाते हो, दो चम्मच जितना। उसके बाद दो तीन हरी मिर्चें एकदम बारीक कट करके, आपको जीरा, राई, अजवाइन कुछ भी नहीं डालना है। और उसके बाद फ्रीज में रखे हुए आलू हों, आलू को बस अच्छे से छील लें और इस तरीके से रफली सा तोड़ लें। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून जितने हरी मटर के दाने, जिन्हें हल्का सा उबाल लिया है। आप प्याज खाते हैं तो एक बड़ा प्याज एकदम बारीक कट करके वो डाल दें, और प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। बिना प्याज के भी बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। और ये गया एक टेबल स्पून जितना सूखा धनिया पाउडर। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जितना खड़ा धनिया, इसका जो टेस्ट आएगा ना वो अमेजिंग आएगा। एक चम्मच जितनी लाल मिर्चें, आधा चम्मच जितना गरम मसाला ले लिया और आधा ही चम्मच मैंने लिया है अमचूर पाउडर, जो नॉर्मल चम्मच होता है ना, मैंने उसका इस्तेमाल किया है। और ये गया टेस्ट के हिसाब से नमक। और अगर आपके पास पनीर रखा हुआ है तो आप इसमें पनीर डाल दीजिए, वरना पनीर डालना बिल्कुल आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है, पसंद है डालिए वरना छोड़ दीजिए। आधा चम्मच जितनी भुनी हुई और क्रश करी हुई कसूरी मेथी और उसके बाद डालेंगे खूब सारा हरा धनिया। और एकदम सेकंडों में आपकी चटपटी और बहुत ही मज़ेदार स्टफिंग तैयार है। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और स्टफिंग को कर लेते हैं पूरी तरीके से ठंडा। और इसके बाद बनेंगे स्पेशल चटनी जो बहुत ही फटाफट बनेगी। बस मिक्सी का जार लिया, उसके अंदर डाल दिया दो इंच जितना नारियल और उसके साथ ही मैंने लिया है सात आठ कलियाँ लहसुन की, पाँच छः हरी मिर्चें। एकदम लिमिटेड सामान लगेंगे, बहुत ही मज़ेदार चटनी बनेगी। और ये ले लिया आधा कुच्ची जितना हरा धनिया। अगर आपके पास कच्ची आमी है तो वो डाल सकते हैं, अमचूर पाउडर डाल सकते हैं, आप चाहें तो नींबू का रस डाल सकते हैं। टेस्ट के हिसाब से नमक गया और साथ ही गया दो से तीन चम्मच जितना पानी। अच्छे से चर्न कर लिया और ये लीजिए फटाफट वाली चटनी तैयार है। अभी गाढ़ी है, थोड़ा सा पानी डाल के एडजस्ट किया और चटनी को भी पलट लिया। तो चलिए स्टफिंग तैयार है, चटनी तैयार है, तो अब डो लगा लेते हैं।
तो डो लगाने के लिए आप या तो नॉर्मल गेहूँ का आटा ले सकते हैं या मेरी तरह मैदा ले सकते हैं, मर्ज़ी आपकी है। तो मैंने करीब 250 ग्राम जितनी मैदा ले ली, बीच में थोड़ा सा खड्डा किया और उसमें डाल दिया तीन टेबल स्पून जितना देसी घी। फ्रेंड्स, आपको इस समय देसी घी का इस्तेमाल करना है, नॉर्मल कुकिंग ऑयल नहीं लेना है। और ये क्या आधा चम्मच जितना नमक या टेस्ट के हिसाब से नमक बिल्कुल अच्छे से मिक्स करते हुए हम डो को तैयार करेंगे। तो बस एक से डेढ़ मिनट का समय ज़रूर दें डो को अच्छे से मसलने के लिए। और उसके बाद बारी है डो लगाने की। तो इसके लिए आपको ना तो ठंडा पानी लेना है ना गर्म पानी लेना है, जो नॉर्मल पानी टैप में आता है बस वही पानी आपको लेना है। और बहुत ज़्यादा आपको इसके डो को मसलना नहीं है, बस रफली से जैसे आप पराठों के लिए डो लगाते हैं ना वैसा डो तैयार कर ले। कवर करें, एक साइड से रख दें और 10 मिनट के समय भी बच रहा है तो एक मसाला बनाएंगे। तो ये मैंने ले लिया है फिर से दो टेबल स्पून जितना देसी घी। आप बटर भी ले सकते हैं लेकिन नॉर्मल कुकिंग ऑयल ना लें। उसमें गया एक पिंच जितना नमक और उसके साथ ही एक ही पिंच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्चें, जिससे टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। और एक टेबल स्पून आपको ज़रूरत होगी कॉर्नफ्लोर की। और आपको कॉर्नफ्लोर ही लेना है, ना तो चावल का आटा लेना है ना अरारोट लेना है। अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है तो हाँ आप मैदा ज़रूर ले सकते हैं। और कॉर्नफ्लोर है तो आपके जो नाश्ता बनेगा वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, ऑयल को बहुत ही कम एब्जॉर्ब करेगा। तो बस अब जो आटा हमने तैयार करके रखा था उसमें से आप जैसे हम नॉर्मली एक पराठा बनाते हैं उतना बड़ा बड़ा पेड़ा लेते जाएं और जैसे पराठा बेलते हैं ना बिल्कुल उसी तरीके से बेल कर तैयार कर लें। बस इसे आपको थोड़ा सा पतला रखना है और जैसे पराठे जैसा बेल गया उसके बाद हमने वो जो मिश्रण बना के रखा था घी के साथ में उसको इस तरीके से एकदम पतला पतला फैला दें, बहुत ज़्यादा आपको नहीं लगाना है। एक साइड फोल्ड करेंगे, इसी तरीके से दूसरी साइड फोल्ड करेंगे, फिर से थोड़ा सा अपना ये मसाला लगा देंगे और फिर से इस तरीके से फोल्ड किया। अब बारी है इसे स्ट्रेच करने की। या तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से हल्का हल्का खींचते हुए स्ट्रेच कर सकते हैं और अगर आप इसमें कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप इस तरीके से बेलन से इसे थोड़ा सा पतला कर लें और उसके बाद फिर से हम वही मसाला लगा देंगे। और अब बारी है इसे इस तरीके से राउंड करने की। थोड़ा सा टाइट हाथ से आपको राउंड करना है, बहुत ज़्यादा ढीला ढीला नहीं करना है, वरना क्या होगा कि इसमें एयर रह जाएगी जो बाद में दिक्कत करेगी। तो चलिए एक और बना लेते हैं। फिर से एकदम पतला सा पराठा बेला और उसमें ये मसाला लगा दिया। एक साइड उठाई फोल्ड करी, दूसरी साइड उठाई फोल्ड करी, फिर से मसाला इस तरीके से हल्का हल्का सा लगाया, साइडें फिर से मोड़ दी और बेलन से आप इस तरीके से एकदम पतला सा इसे बेल कर तैयार कर लें और फिर से मसाला लगाएंगे। फ्रेंड्स इसे बनाने का तरीका जितना यूनिक है ना, आपको जो टेस्ट मिलने वाला है वो भी उतना ही यूनिक मिलने वाला है। तो ये देखिए हमारी ये अफ़गानी कचौड़ियों के लिए पेड़े तैयार हो गए हैं, आप एक शार्प नाइफ़ ले लें और इस तरीके से इसे कट कर लें। अब फ्रेंड्स, अब इसमें जो लेयर आपको दिखाई दे रही है ना, वो सब आपकी कचौड़ी में आने वाली है और आपकी कचौड़ियाँ बहुत ही मज़ेदार बनेंगी। तो अब आप इसे बेलन लेकर इस तरीके से बेल लीजिए। इस समय अब आपको बहुत पतला नहीं बेलना है, मीडियम साइज़ से बेलना है। और स्टफिंग भी ले ली करीब दो टेबल स्पून जितनी। और जो साइड में उनमें अच्छे से आप पानी इस तरीके से लगा दीजिए। और अब बारी इसे अच्छे से सिक्योर करने की। पानी लगाना बिल्कुल ना भूलें, वरना क्या होगा जब आप इसे डीप फ्राई करेंगे तो ऑयल में जाकर खुल जाएंगे। और फ्रेंड्स, स्पेशल बात है, आप इसे अप्पा पतरा में भी बना सकते हैं, बस उस केस में आपको कचौड़ियाँ थोड़ी छोटी बनानी होंगी। फिर से एक और तैयार करिए, अच्छे से पानी लगाया और साइडें उठाते हुए बिल्कुल अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमने इसमें जो कॉर्नफ्लोर लगाया है उसकी वजह से ये ऑयल को काफ़ी कम एब्जॉर्ब करेंगी। और मैं सेकने का तरीका भी आपको बताऊंगी कि आप कचौड़ियों को किस तरीके से सेकें। तो कवर करके करीब पाँच मिनट के लिए रख दें और ये रख प्रोसेस बहुत ज़रूरी है, तभी कचौड़ियाँ खस्ता भी बनेंगी और ऑयल को भी बहुत ही कम एब्जॉर्ब करेंगी। और सेकने के लिए फ्रेंड्स, मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है। ऑयल करना है आपको एकदम मीडियम गर्म, जैसे हम बालूशाही सेकते हैं ना, एकदम कम गर्म ऑयल में, कि उसमें से हल्के हल्के से बबल्स आते रहते हैं। और डालने के बाद तुरंत टच नहीं करना है। आप एक चम्मच ले लें, हल्का हल्का ऊपर इस तरीके से डालते जाएं। एक से डेढ़ मिनट बाद आप इसे टर्न कर दें और 10 से 12 मिनट बाद आप देखेंगे फ्रेंड्स कि आपकी जो कचौड़ियाँ हैं ना, वो प्रॉपर सिक कर तैयार हो जाएंगी। कलर बहुत ही अच्छा आएगा और ये जितनी क्रिस्पी अब बनेंगी ना, उतनी ही बाद तक भी रहेंगी। तो अब बारी आ गई प्लेटिंग की। तो ये मैंने रखी चटनी, उसके साथ ही हम रखेंगे टमाटो केचप। आप दही के साथ भी सर्व कीजिए, बढ़िया टेस्ट करेगी। और ये रखी बहुत ही मज़ेदार कचौड़ियाँ। तो मैं आपको नैपकिन से इसे दिखाती हूँ कि इसने ऑयल को बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं किया है। ये देखिए एकदम ड्राई है, यानी कि कचौड़ियाँ tasty होने के साथ साथ काफ़ी खस्ता भी हैं। ऑयल को कम एब्जॉर्ब किया है तो कह सकते हैं कि हेल्दी भी है। लेकिन अगर आपने इसकी ही जगह नॉर्मल कुकिंग ऑयल यूज़ किया होता तो ये काफ़ी ज़्यादा ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेती, इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। अब बारी है इसे टेस्ट करने की, बहुत ही मज़ेदार लग रही है और मुझसे वेट नहीं हो रहा है तो ये मैंने कर लिया है टेस्ट और वास्तव में गज़ब की बनकर तैयार हुई हैं। स्टफिंग मज़ेदार है, आउटर लेयर बहुत ही क्रिस्पी है। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें।
एकदम बहुत ही इजी तरीके से पर बहुत ही tasty है recipe बनकर तैयार हो गई है। देखने में recipe जितनी अच्छी है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा tasty है। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, फ्रेंड फैमिली में शेयर कर दें। चैनल पर नए मेहमान हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में।